हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी के साथ रेसिपी नहीं, कुछ gardening से रिलेटेड वीडियो शेयर करने वाली हूँ। आज मैं बताऊंगी kele ke chilke ke fayde, वो भी प्लांट्स के लिए। फ्रेंड्स, kele ke chilke में बहुत ही ज़्यादा पोटेशियम प्रेजेंट होता है, जो कि आपको फल और फूल देने वाले जो प्लांट्स होते हैं ना, उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। और ये जो आप देख रहे हैं ना, वो मैंने प्रोटीन मिक्स बना के रखा हुआ है। केले तो हम सभी खाते हैं, बट उसके छिलके हम सभी फेंक देते हैं, जो कि पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्दी होता है। और ये जो आप देख रहे हैं वो है आलू के छिलके, प्याज के छिलके। इसमें भी बहुत ही ज़्यादा पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और विटामिन प्रेजेंट होता है। तो आपको एक नीचे वाले लेयर पे मैंने kele ke chilke और aloo ke chilke लगा दिए हैं। उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ प्रोटीन मिक्स। फ्रेंड्स, kele ke chilke आपको fertilizer भी बना सकते हो, liquidfertilizer भी बना सकते हो और aloo ke chilke के भी हम liquidfertilizer बना सकते हैं। बट मैं आज इसी तरह से यूज़ कर रही हूँ। देखिए, आलू भी कुछ कुछ है जिसे मैं कट कर ले रही हूँ। तो aloo ke chilke के लिक्विड फर्टिलाइज़र्स बनाने के लिए हमें अब हाफ लीटर पानी और 100 ग्राम आलू के छिलके डालना होगा और उसे 7 दिन तक हमें अच्छे से रख देना होगा। उसके बाद हमारा आलू के छिलके का liquidfertilizer बनकर रेडी हो जाएगा। तो इधर मैंने प्रोटीन मिक्स डाल दिया है और ये मैं नर्सरी से आपको बैंगन के पौधे लेकर आई थी। बहुत ही मन था मुझे बैंगन के पौधे लगाने का, तो मैं सोची कि आप सभी के साथ भी शेयर करूं कि कैसे मैं पौधे लगाती हूं। तो इस तरह से सभी kele ke chilke, aloo ke chilke मैंने नीचे वाले लेयर पे रख दिया है और सबसे नीचे वाले लेयर पे प्रोटीन मिक्स रखा है, बीच वाले लेयर पे आलू के छिलके, kele ke chilke रखा है और उसके ऊपर मैंने फिर से प्रोटीन मिक्स रखा। उसके बाद मैंने ये पौधे लगा दिए हैं। उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ आपको मटर के छिलके, जो कि gardening में बहुत ही बेस्ट रिस्पॉन्स देते हैं। इसमें vitamin A, vitamin B, vitamin D six, vitamin C, vitamin के बहुत सारे विटामिन प्रेजेंट होते हैं। मैग्नीशियम, आयरन, जिंक बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होते हैं, जो कि प्लांट्स के ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। और फ्रेंड्स, आपको, अ, मटर के छिलके का फ़ायदा मैंने एक वीडियो में शेयर किया था, अगर आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से मैंने आप सभी के साथ शेयर किया है कि उसका liquidfertilizer हम कैसे बना सकते हैं। तो ये मैंने एक पौधा आपको ग्रो कर दिया है और इसे मैं आप सभी के साथ ज़रूर शेयर करूँगी जब ये अच्छे से ग्रो हो जाएगा और जब इसमें फ्लावर्स आएंगे। तो, तो ये तो मैंने लगा दिया है। और फ्रेंड्स, kele ke chilke को सुखाकर भी हम एक पाउडर बनाकर प्लांट्स में डाल सकते हैं, जिसमें बहुत ही ज़्यादा आपको पोटेशियम होता है और आप इस पाउडर को स्टोर करके भी रख सकते हैं और प्लांट्स में डाल सकते हैं। तो kele ke chilke को सुखाने के लिए आपको लकड़ी वाली जो खाक होती है ना, वो मिक्स करना होता है और शेड में सुखाना होता है। एक प्लांट मैंने लगा दिया, पानी डाल दिया और उसे भी रख दिया। और ये देखिए अरबी के पत्ते, अरबी के पत्ते की रेसिपीज़ तो हम सभी ने बहुत ही ट्राई किया होगा।
अरबी के पत्ते की रेसिपी भी ट्राई किए होंगे और ये अरबी के Taro रूट्स भी आप सभी ने आपको ट्राई किए होंगे। इस तरह से आपको बड़े बड़े साइज़ के होते हैं, जैसे स्वीट पोटैटो होता है ना, बिल्कुल उसी तरह से ये अरबी होते हैं। इसे आप ग्रो कीजिएगा तो अरबी के पत्ते ग्रो होते हैं। तो फ्रेंड्स, अरबी के पत्ते आपको बहुत फ़ायदे करते हैं और उसी तरह से अरबी जो ग्रो होता है ना, वो भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो मैंने ग्रो किया था और सारे अरबी मैं निकालने वाली हूँ, तो सोचा आप सभी के साथ शेयर करूँ कि किस तरह से अरबी मैंने ग्रो किए हैं और बहुत ही बड़े बड़े से ये अरबी ग्रो हुए हैं और बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपीज़ इसकी बनकर रेडी होती है। देखिए इस तरह से इसके छिलके हटाइएगा तो वाइट वाइट आपको एक लेयर मिलेगा और बहुत ही टेस्टी बनता है अरबी का रेसिपी। तो मैं ज़रूर आप सभी के साथ शेयर करूँगी। फ़िलहाल तो मैं इससे सभी अरबी को इसमें निकाल लूँगी और जो पत्ते ग्रो करने लायक होंगे ना वो फिर से मैं लगा दूँगी, बट जो रेसिपी बनाने लायक होगी ना वो मैं निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स, अरबी में विटामिन ई और विटामिन सी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे हेल्थ के लिए, हेल्दी हार्ट के लिए खाना बहुत ही ज़रूरी है हम सभी को अरबी। और कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकता है, ये सबसे बड़ी बात तो ये है। आजकल कैंसर बहुत ही आपको र्यूमर में चल रहा है, बहुत ही ज़्यादा हम सभी डर जाते हैं, बट कुछ कुछ आपको फ्रूट्स वेजिटेबल्स ऐसे होते हैं ना जिससे खाकर हम सभी इस चीज़ से दूर रह सकते हैं। कैंसर नाम सुन के ही हम सभी डर जाते हैं, बट कुछ वेजिटेबल्स ऐसे होते हैं ना जो हम सभी को उस खतरनाक बीमारी से बचाव करते हैं। तो ये अरबी जो है ना उन सभी में से एक आपको वेजिटेबल है जो बहुत ही हेल्दी होता है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से सारी मिट्टी को मैं निकाल रही हूँ और मिट्टी निकालने के दौरान जो भी अरबी मुझे मिलेगा ना वो मैं साइड करती जाऊँगी। तो फ्रेंड्स मैं बात कर रही थी अरबी के फ़ायदे। तो फ्रेंड्स अरबी के पत्ते और अरबी के जो रूट्स होते हैं ना वो आपको डाइजेशन इम्प्रूव करता है। हम सभी जो भी खाना खाते हैं तो कभी आपको डाइजेस्ट होता है, कभी नहीं डाइजेस्ट होता है, तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। और ये जो अरबी है ना इसमें बहुत ही ज़्यादा फाइबर होता है जो कि वेट लॉस में बहुत ही ज़्यादा मददगार है। वेट लॉस जब हम सोच रहे हैं वेट लॉस करने का तो कुछ कुछ वेजिटेबल्स ऐसी होती हैं जिन्हें खाना बहुत ही ज़रूरी होता है, तो अरबी उन सभी में से एक है। फाइबर बहुत ही ज़्यादा होता है जिससे भूख कम लगती है और बॉडी में ऊर्जा बरकरार रहता है। जब भी आप गैस, ऐंठन, कब्ज़, दस्त जैसी बीमारियों से परेशान हैं ना तो अरबी ज़रूर खाइएगा। अरबी इन सभी चीज़ों से आपको रोकता है, शरीर में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी आपको काम करता है और ये सभी बीमारियों से हम सभी को बचाता है। तो फ्रेंड्स देखिए इतनी सारी अरबी मैंने निकाल ली है, बट जो आपको जिसमें आपको लीव्स लगे हैं ना वो मैं यूज़ नहीं करूँगी और जो आपको फिर से ग्रो करने लायक है फिर से दोबारा मैं उसमें डाल दूँगी। बट जो रेसिपीज़ बनाने लायक होगी वो मैं Taro रूट्स मैं निकाल लूँगी। तो इस तरह से देखिए ये आपको कुछ वेजिटेबल्स के छिलके हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। वेजिटेबल्स हम खा लेते हैं, छिलके हम फेंक देते हैं, बट हम नहीं जानते हैं कि ये छिलके जो है ना इतने ज़्यादा आपको न्यूट्रिशन से भरे होते हैं प्लांट्स के लिए। हम सभी सब्जी खा लेते हैं, विटामिन्स मिनरल्स जो भी न्यूट्रिएंट्स मिलना होता है मिल जाता है, बट इन प्लांट्स को भी तो ज़रूरत होता है ना हेल्दी रहने का। तो ये जो हेल्दी वाला काम होता है ना, ये सभी छिलके फ्रूट्स एंड फ्ला आपको वेजिटेबल्स के छिलके, fertilizer जो हम homemade बनाते हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो कभी भी छिलके फेंकिए नहीं, प्लांट्स में यूज़ कीजिए अगर आप प्लांट्स घर पे लगाए हैं तो। तो इसी तरह से आपको हाई ब्लड प्रेशर में आपको अरबी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। एंटीऑक्सीडेंट्स इसमें प्रेजेंट होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर के लिए लाभदायक है। और इधर देखिए बहुत सारे बैंगन भी ग्रो हुए हैं। फ्रेंड्स, अरबी जो है ना आइज़ को हेल्दी रखने में भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। विटामिन ए होता है, सी होता है, जिंक होता है, जो आँखों की रोशनी को बढ़ाता है और इससे होने वाली बीमारियों से हम सभी को बचाता है। तो अरबी फिर से मैंने लगा दिए हैं, जो लीव्स लगाने लायक थी और भी अच्छे से ग्रो होगा तो ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। और अरबी जो है ना थकान को कम करता है, हमारे पेट को साफ़ रखता है, डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करता है। इसी तरह से आप प्लांट्स का केयर कीजिए, हेल्दी सब्जियां खाइए, हेल्दी रहिए। घर पे ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए लगाने का। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।